नमस्कार साथियों मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है साथियों आज का दिन पहुत खास है मेरे लिए और ये खास दिन बनाया है आप सभी लोगों ने आज मैं आपके सामने एक अपनी खुशी सेयर करने जा रहा हूँ साथियों आज हमारे चैनल ने एक लाद सब्सकार कर लिये एक मील का पत्थर पार कर लिया और ये सब गुआ आप सभी की बदोला अगर आप सभी लोग मेरे साथ ना होते तो सायत एक लाद सब्सकार करते हैं मेरे informative वीडियो ग्रूप के बहुत सारे ऐसे members हैं जो मुझे बहुत जारा support करते हूं वीडियो बनाने के लिए प्रेदित करते हैं वीडियो बनाने के लिए content उपलब्द कराते हैं ऐसे members की वज़े से ही इस channel ने इतनी progress की कि मार्च में हमारे 15,000 subscribers थे लेकिन आज वे एक लाग सब्सकारबर फूरे होगे आप सभी लोगों की बदोलत आप सभी ने इसके साथ इतनी जादा मेहनत की है channel के साथ बहुत जाद है इसके लिए आपका बहुत बहुत thanks और special thanks उन लोगों को जो मुझे content भेजते हैं हमारे मध्यपरदेश के परदीर तिरपाटी जी है वे जब भी कोई notes बनाते हैं या प्रशनोप्ति बनाते हैं सबसे पहले मुझे बेजते हैं जिससे कि मैं उसके अपने channel के upload कर सकूँ और जाद से जाद से जाद से सक्सक्सातियों का फायदा हो सके इस तरह से मध्यपरदेश में सेलेंदर सिंग्जी है वे भी मुझे लूप्ष बेजते हैं राकेश बुक्ता जी है उनका मुझे बहुत जादा support है वे अगर कोई video भी बनाते हैं टीलम से जम्मन्दित वीडियो बनाते हैं तो मुझे भेजते हैं जैसे उन्होंने गुणा चक्री की वीडियो मुझे भेजी कापी सपोर्ट करते हैं हमारे informative वीडियो ग्रूप के members मुरादबाद से RCG हैं वे भी बहुत सपोर्ट करती हैं वीडियो बनाने के लिए मुझे content भी व्लब कराते हैं और सबसे खास बात है मेरे informative वीडियो ग्रूप के members जिनके यहां भी कोई भी प्रस्नापतरी होती है सबसे पहले link मुझे बिस्ता है इसके लिए उन सभी सभी धर्नेवाद के पात्र है सभी ने इतनी मेहनत की कि मार्त चार-पांच महीने में हमारे चैनल ने एक लाग सबस्क्राइबर पूरे कर लिए साथियों बहुत खुशी का दिन है जब कोई एक ऐसे मुकाम पे पहुंचता है उसमें बहुत लोगों का साथ होता है कोशिस करूँगा ये चैनल आगे भी ऐसी चलता रहे आप लोगों का सपोर्ट ऐसे ही मिलता रहे आज मैं आपके सामने सेयत अने जा रहा हूँ किस तरह से मेरे चैनल की सुर्वात खुई साथियों ये संग 2017 की बात है मुझे यूट्यूब के बारे में कुछ भी नहीं बताता है किस तरह से यूटूब पे चैनल बनाया जाता है, किस तरह से वीडियो डाली जाती है, मुझे कुछ भी नहीं बताता है, 2017 में क्या हुआ, मेरी बेटी की पित्की थहली में पत्री हो गई, हमें पता नीता हमने डोक्तर को दिखाया, तो डोक्तर ने बताया कि दो पित्की थहल को जाए, तो उसके बाद मैंने यूटूब चैनल देखने शुरू किये। उन यूटूब चैनल का भी बहूत धन्यवाद, जिन्होंने मुझे मोरल सपोर्ट दिया उन चैनल्स में मैंने देखा कि पित की थैली की पत्री निकल सकती है उसके बाद मैंने गुगल पे सर्च किया बहुत सारी आर्मेट की बुक पड़ी तब पहली बाद मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया और 40 दिन में यकीन मानिए वो पित की थैली की पत्री निकल गई एक भी पार्टिकल उसमें नहीं बचा मुझे बड़ा स्चरिया हुआ ये दिन सब देखकर उसके बाद मैंने सोचा जब मुझे फायता हो गया तो बहुत सारे लोगों को इसका फायता होना चाहिए तब मैंने पहली बार एक वीडियो बनाई पित की थैली के रिगार्डिंग और मैंने वो वीडियो यूट्यूब पर एक चैनल बनाकर डाली तब मुझे नहीं पताता कि मैं इस तरह से शिक्सकों की वीडियो बनाऊगा क्योंकि जादा मुझे नहीं पता था मैंने जैसे वीडियो डाली तो यकीन मानिए उस वीडियो पे आज की डेट में पांच लाख से जादा व्यूज है जब मुझे दिखा कि इतनी सारे व्यूज आ सकते हैं एक वीडियो पर तो फिर मुझे मैंने फिर अलग अलग ताइट की वीडियो बनानी शुरू की और धीरे धीरे आप लोगों का सपोर्ट मुझे मिलता गया और आज हम ऐसे मकाम पे पोँच गए हैं कि हमारे एक लाग सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं इसके लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद साथियों उम्मीद करूंगा आप सभी लोग इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहेंगे कंटेंट मुझे इस तरह ही उप्लग कराते रहेंगे अगर कहीं परस्नावली होगी तो भी आप सबसे पहले मुझे कंटेंट उप्लग कराएंगे जिस तरह से आपका प्यार मुझे अब तक मिला मैं चाहता हूँ आगे भी आपका प्यार इसी तरह से मुझे मिलता रहें और मैं कोसिस करता रहा हूँ कि आप सभी लोगों की बदद कर सको तो साथियों एक लाग सबस्क्राइबर हमने जल्दी ही पूरे कर लिया है उम्मीद करता हूँ इस नए साल में हम एक लाग सबस्क्राइबर से भी बहुत आगे निकल जाएं और आप लोगों की मैं इसी तरह से ही बदद करता रहा हूँ धन्यवाद